कीवर्ड रिसर्च करने के बाद, और्गनाइज करने के बाद, उसमें कमर्शल लेवल की कीवर्ड निकालने के बाद अब एक और स्टेप भी इन्वाल्ड है, जिसमें हमने इस सब जब उसको शॉट लिस्ट हम कर लेते हैं उस सब के बाद हमें उनको एक अलग फाइल में निकालना होता है ताके हम बाद में इसको असाइन कर देते हैं हर पेज को एक सेट अफ कीवर्ड अब इसका मतलब क्या है जब आपकी वेबसाइट होती है उसके ओपर डिफरंट ले आउट होते हैं, डिफरंट स्ट्रक्चर होता है है और हर वेबसाइट का वेड़ी कर सकता है, डिपेंडिंग ऑनके आप या आपकी क्लाइन की वेबसाइट इसytyy बनी हुई है और अगर वेबसाइट नहीं बनी हुई अभी, तो वह किस तरह से बने गई, यह सारी चीज़ फिर करती है depending on कि आपका content क्या है, आप बेच क्या रहे हैं, आपकी products क्या है, आपकी services क्या है तो किसी भी तरह से आप किसी भी structure में website बना सकते हैं लेकिन SEO के लिए हमें वो structure बहुत importantly देखना होता है तो हम क्या करते हैं कि हम जब keyword research करते हैं पहले तो हम अपने relative topics निकाल लेते हैं, जिसना से mobile phone की example में हमने mobile phone भी निकाला, mobile phone prices भी निकाले, buy mobile phone भी निकाले उसके बाद फिर related keywords में चले गए, जिसमें हमने smart phones भी निकाले तो इस तरह से हम अपनी keyword research को expand करते चले गए और एक से ज़्यादा हमने एक से चार, चार से दस, और अगर आपकी business ज़्यादा बड़ा है या आपकी products ज़्यादा है, तो आप उसको expand करते चले जाते हैं लेकिन अब हमने इन सब keywords को combine करके एक जगा पे हमने optimize भी करना है और वो optimization होती है page level पे तो आपकी website में जितने भी pages हैं, हर page को हमने keyword का एक group assign करना होता है और वो group फिर उस keyword उस page से associate हो जाता है और उस से associate होने का मतलब जी है कि ये आप keywords भी कहीं और associate नहीं करेंगे ताकि duplication ना हो तो आपके जितने भी keywords हैं, उन सब keywords को हमने हर एक page के साथ attach करना है और वो page अगेन vary कर सकता है, लेकिन मैं आपको अभी चोटी सी exercise करवाँगा जिसमें आपको ये समझा जागी कि ये करना कैसे है और आपने बस इसी को follow करते हुए, अपनी website या अपने client की website उसको देखना है कि वो किस तरह से structure हुई है और उसमें क्या-क्या चीज़ें required हैं, आप उसको जब assign कर लेंगे, तब आप बाद में उसको associate, मतलब SEO के लिए आप उसको associate कर देंगे उसके साथ फिर इसका मतलब यह होता है कि हम मजीद जब इस course को पढ़ेंगे, हमने जब आप में on page optimization और off page optimization करनी है तो यह जो group आप associate करेंगे उनके साथ, फिर ये group के against ही आप सब कुछ करेंगे इस group से आप हटके कोई और keyword attached नहीं करेंगे, unless कि आपको लगे कि मुझे दुबारा से इसको redo करना है या दुबारा से हमें keyword की नई research करनी है, फिर worst case scenario में आप कर सकते हैं, लेकिन अमूमन इसकी ज़रुरत नहीं पढ़ती आप जब एक दफ़ा keyword साथ उससे एट कर लेते हैं, तो आप नए keywords के लिए नए pages बनाते हैं, आएए देखते हैं जिससेंगे आप मेरी स्कीन पर देख सकते हैं कि में पस वही मुबाइल स्टोर में keyword research में तीन folders हैं जिसमें मुबाइल फोन्स, मुबाइल फोन असेसरी और स्मार्ट फोन्स हैं मैं मुबाइल फोन्स में जाऊंगा, जहांपर मैंने डेटा clean किया था, एक keyword research का अब चूंकि मुझे एक नई keyword फाइल चाहिए, मेरी कोशिश ही होगी कि मैं इसी को duplicate करूँ ताके मैं उसको छेड़ शाड़ ना करूँ, मैं एक नई फाइल बना लूँ, उससे फाइदा यह होगा कि मेरे पास पराना डेटा भी रहेगा और मैं नए डेटा भी बना सकूँगा इसको मैं rename करना चाहूंगा, और इसको मैं clean'd की जगा मैं अब इसको shortlisted का word लिखूंगा shortlisted का मतलब यह है कि मैं जब इन में से shortlist कर लूँगा, और बाद में जब मुझे कभी इस folder में या इस file को open करना होगा तो मुझे याद रहेगा कि यह keyword में काम कर चुका हूँ और यह clean करने के बाद मैं इसमें से अपने relevant groups के keyword shortlist भी कर लिए है और मैं आपको भी बताता हूँ कि हम कैसे करेंगे shortlist करने के लिए आप उसको file को open कर ले, आपके पास वही data दुबारा से आज़ेगा जो आपने clean किया था मैं existing file का नाम, इसको मैं raw का word दे सकता हूँ, यह वो raw keywords हैं जो by default मुझे ऐसे ही मिले थे आप इसको कुछ भी कर सकते हैं, आप कोई भी नाम इसको दे सकते हैं जब इसका मैं नाम change करूँगा, उसके बाद मैं इसको duplicate करूँगा, ताकि इसी की copy बन जाए, और मैं उसमें से फिर shortlist कर सकूँ यह copy create करने के बाद मैं इसको भी rename करूँगा, और इसका नाम मैं shortlisted लिख सकता हूँ shortlisted file copy करने के बाद, अब मुझे इसमें से क्या करना है, कि मुझे इसमें से data clean करना है, ताकि मैं existing सारा data delete कर दूँ और हमारे पस एक blank sheet रहे जाए, heading मैं delete इसलिए नहीं कर रहा है, क्योंकि मुझे दुबारा copy करनी पड़ेंगी, तो heading हम वैसे ही रखेंगे और यह जो formatting है, इसको clear करने के लिए मैं यहाँ से format पे जाके clear formatting कर दूँगा, ताकि जो मैंने color coding की थी, green, yellow या red, वो सब colors खतम हो जाएं तो अब में पस बिल्कुल blank data है, मैं अब क्या करूँगा, मैं raw पे जाऊँगा, और मैं देखूँगा कि मेरे कौन से वो green keywords हैं, जाब वो shortlisted keywords थे जो मैंने एक page को assign करने हैं, तो यह मेरा जो page है, यह mobile phones का page है, और मैं इसके against mobile phones के keyword निकाल लूँगा, यह आप exercise हर keyword के लिए repeat करेंगे, ताकि आपको यह पता हो कि आपने एक page के कौन से keyword निकालने हैं, और आप जितने भी green keywords आपने shortlist किये होंगे, आप उनको copy करके, अपने पास एक एलादा group में save कर लेंगे, तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने चार keyword shortlist कर ली हैं, लेकिन इसमें से एक keyword मुझे नहीं करना था, जो कि best android phone है, तो इसको मैं delete कर दूँगा, क्योंकि यह सिर्फ मैं mobile phone से related ही words चाहता हूँ, अब मैंने एक page के उपर तीन keyword shortlist की हैं, तो लेकिन 4, कम असकम या maximum 10 से 12 keywords कर सकते हैं, आपको से ज़्यादा नहीं करने होते हैं, अगर आपको ज़्यादा keywords लगे हैं, कि आपके ज़्यादा keywords relevant हैं, तो आप उनको मजीद pages में divide करके, 5-6 keywords एक page पर आप divide कर सकते हैं, ताकि आपको over keywords की population ना होस में, Google इसको गलत समझता ह और इसमें हम मजीद बात करेंगे, इसको keyword density भी बोलते हैं, तो हमें बस keyword limited रखने होते हैं, ताकि Google को पता हो कि कौनसे keyword में कौनसा page rank करना है, तो इस तरह से मैं एक group बनाकर, सिरफ और सिरफ इसी group के game से एक page को assign करूँगा, अगर मुझे और page create करना है, मैं उसकी keyword सरच करक और फिर मुझे पता होगा कि यह वो groups हैं जो मैंने किसी और पेश में यूज नहीं करने हैं, इस lesson में मैंने clean किये हुए keywords को shortlist किया different group में, अब तक हम जो कर रहे थे, वो keywords को shortlist कर रहे थे, सिरफ उसकी relevance की बनाद पर और उसकी commerciality की बनाद पर, लेकिन हमें जब वो keyword research में से targeted keywords को separate भी करना होता है, ताकि बार बार आपको या आपके client को जिसको भी SEO पर काम करना है, उसको वहाँ से research से जाके वो data filter out ना करना पड़े, आप अलग से pages का data निकाल कर उनको दे देते हैं या अपने पास रख लेते हैं, इससे आपको exact अंदाजा हो जाता है, जब भी याद रहेगा वापिस आने का, पि कौन से page के लिए कौन से keywords आपने assign किये थे, और हमेशा से आपने वही assign करके उन्ही के गैंसिस को optimize करना है, उन्ही के गैंसिस पर links बेल्ड करने है, और उन्ही को इसी पर assign रखना है, कभी future में अगर आप नए pages create करें, और आपको लगे कि same keywords यूज करने हैं, तो आप याद रखिएगा, अगर आप यही keywords तो 12 से किसी और page पे यूज करेंगे, तो आप Google को confuse करेंगे, कि किस तरह से आप एक ही keyword पे दो pages बनाके Google को दिखा रहे हैं, तो Google को यह नहीं पता होगा, कि पहला page rank करना है, या दूसरा page rank करना है, और इस में ही मकाबला कर रहे होंगे, जबकि आपका already बहुत सक्त मकाबला बाकी website के साथ हो रहा होगा, तो आपने ये कोशिश करनी है, कि किसी भी तरह से जो आपके groups हैं, वो overlap नहीं होने चाहिए, वो duplicate नहीं होने चाहिए, ताकि आप single page के उपर एक ही group पा sign करें, और उसको avoid करे ताकि आपको penalty ना पड़े और आपको Google spam consider ना करें और वो आपको मजीद अच्छी ranking दे